नमस्ते दोस्तों, एक नई अपडेट आई है 12th bipartite settlement को लेके, जो Wage Revision है बैंकर्स की उसको लेके जो नेक्स्ट राउंड ऑफ डिस्कशंस हैं वो होने जा रहे हैं नाइन्थ, इलेवेंथ और 12th जनवरी को, यानी कि 9, 11 और 12 जनवरी 2024 को जो अगली, अ, राउंड ऑफ डिस्कशंस हैं, जो, जो मीटिंग्स हैं वो होने जा रही हैं। तो जैसे कि हमने पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया था कि क्या एक्सपेक्टेशंस हैं अभी आने वाले टाइम में, कि कैसे, अ, Wage Revision, अ, में चांसेस हैं कि, अ, जनवरी में ही वो फुल्ली कंप्लीटली सेटल हो सकती है। हालाँकि जब, अ, 7 दिसंबर 2023 को, अ, जब जो मीमो साइन हुआ था बिटवीन, अ, बैंक यूनियंस और IBA के बीच में, तब ये डिसाइड हुआ था कि 180 दिन, 180 डेज का टाइम लिया गया था कि जो कंप्लीटली इसको, अ, जो साइन करने के लिए और जो भी पेंडेंसीज है उसको रिमूव करने के लिए 180 दिन का समय लिया गया था। लेकिन एक अनुमान लगाया जा रहा था कि जो फुल सेटलमेंट है, जो पूरी की पूरी, अ, कंप्लीट जो साइनिंग होनी है, वो चांसेस हैं कि जनवरी में हो जाएगा, क्योंकि, अ, फरवरी में बजट, अ, पेश होना है और उसके बाद, अ, जो कोड ऑफ कंडक्ट लग जाना है। तो कोड ऑफ कंडक्ट जब लग जाता है उसमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस आ जाती हैं, तो, अ, हो सकता था कि उस वक्त, अ, जो पूरी तरह से, अ, जो कंप्लीटली हमारी जो, अ, सिग्नेचर्स होने हैं या जो पेंडेंसीज निकालनी है उसमें कोई अड़चन आती। तो ये अनुमान लगाया जा रहा था कि जनवरी के पहले या दूसरे हफ्ते में, जैसे कि हमने अपने पुराने वीडियोस में भी डिस्कस किया था, मैं उसमें भी पूरी तरह से हमने, अ, जो डिस्कस किया था कि कैसे Wage Revision हमारी हुई है और आने वाली टाइम में क्या प्रोग्रेस होने वाली है, तो उन वीडियोस का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। तो उसमें हमने डिस्कस किया था कि जो 7 दिसंबर 2023 को 17% हाइक मंजूर किया था, IBA ने साइन किया था, और साथ में 3% लोड फैक्टर उसमें ऐड हुआ था, पेंशनर्स को लेके अपडेट्स थी, और Five Day banking जो मे-, मेजर कंसर्न है बैंकर्स का उसको लेके बहुत सारी अपडेट्स थी। उस सभी को लेके जो वीडियो थे उसका, अ, जो लिंक है वो भी मैं, अ, डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। और उसके साथ ही अभी 9 तारीख को नेक्स्ट मीटिंग है, तो 9 जनवरी 2024 को एक मेजर अपडेट आ सकती है कुछ Five Day banking को लेके, और साथ ही साथ जो Wage Revision है उसको जो और भी बहुत सारे, अ, प्रोस्पेक्ट्स थे और भी बहुत सारे जो डिमांड्स थी हमारी यूनियंस की, जैसे कि पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि 40 चार्टर ऑफ डिमांड्स थी, 40 डिमांड्स थी जिसको रखा गया था IBA के आगे, तो उनमें से कुछ तो 7 दिसंबर 2023 को साइन कर दी गई, लेकिन कुछ ऐसी हैं जो अभी भी पेंडिंग है। तो उम्मीद करते हैं कि नेक्स्ट मीटिंग जो कि 9 जनवरी 2024 को है उसमें वो, आ, उन पे ध्यान दिया जाएगा और उनमें से और भी बहुत सारे मसले जो हैं वो सॉल्व होंगे। उसके बाद 9 के बाद 11 तारीख को मीटिंग है, आ, फिर उसके बाद इमीडिएटली नेक्स्ट डे बारह तारीख को मीटिंग है। तो ये जो तीन मीटिंग्स साथ के साथ ये सर्कुलर आए हैं IBA की ओर से, तो ये तीन मीटिंग्स चार दिन के अंतराल के बीच में रखी गई हैं। तो ये एक बहुत ही ऐतिहासिक और एक गेम चेंजर फैसला हो सकता है, क्योंकि तीन मीटिंग्स चार दिन में हमने पहले शायद कभी नहीं देखी होंगी IBA और बैंक यूनियंस के बीच में। तो इसको देख के लगता है कि एक ईगरनेस है, एक अर्जेंसी है कि जो Wage sertlement है उसको मतलब बहुत सारा चांसेस हैं इसमें कि वो जनवरी के बीच बीच में ही सेटल हो जाएगी। तो जैसे कि पहले भी हमने डिस्कस किया था, उसी को दरमियान रखते हुए हम उम्मीद कर सकते हैं कि जो Wage sertlement है वो इन तीन दिन में नौ, ग्यारह और बारह जनवरी के बीच में मैक्सिमम सेटल हो जाएगी या फुल्ली सेटल हो जाएगी। तो दोस्तों, जैसे कि हमें पता ही है कि हमारी जो Wage sertlement है वो नवंबर 2022 से ड्यू थी। तो पहले तो इतिहास में हमने देखा है कि जो सेटलमेंट है वो काफी ज्यादा टाइम ले रही थी। इस बार बहुत अर्जेंसी के साथ, बहुत तेजी के साथ ये सेटलमेंट हुई है। तो एक साल के बाद तकरीबन दिसंबर 2023 में जो मीमो साइन हो गया और उसके बाद भी जो पेंडेंसीज है वो जल्दी जल्दी 180 दिनों का टाइम लिया था, लेकिन तकरीबन एक महीने बाद ही उसके लिए जो तीन दिन रखे गए हैं, तो तीन मीटिंग्स रखी गई हैं नौ, ग्यारह और बारह को। तो उम्मीद करते हैं कि उसमें हमारी जो सेटलमेंट है वो फुल्ली कंप्लीटली हो जाएगी। जो सर्कुलर आए हैं IBA की ओर से वो तीन सर्कुलर हैं बेसिकली, सर्कुलर नंबर 732, 33 एंड 34। तो इनमें उन्होंने ये डेट्स मेंशन की हैं अलग अलग। तो पहले वाले में 732 वाले में लिखा गया है कि जो फर्स्ट मीटिंग है बैंक यूनियंस और IBA के रिप्रेजेंटेटिव्स के बीच में वो होगी ट्यूसडे नाइन्थ जनवरी 2024 और वो सुबह 11 बजे होगी। सिमिलरली जो सेकंड सर्कुलर है उसमें लिखा गया है कि जो सेकंड मीटिंग है वो होगी थर्सडे 11 जनवरी 2024 फिर 11 बजे, और जो थर्ड मीटिंग है वो होगी ट्वेल्थ जनवरी फ्राइडे को और ये होगी सुबह साढ़े दस बजे। तो ये तीनों मीटिंग्स का जो टाइमिंग और डेट्स फाइनल कर दी गई हैं। तो इससे हम कंक्लूड कर सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अर्जेंसी है, जल्दी से जल्दी हमारी Wage sertlement होने वाली है और जो Wage Revision होगी उसके जो भी बेनिफिट्स हैं वो सारे बैंकर्स को जल्दी मिलने वाले हैं। सो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि ये जो तीन दिन है ये हमारे लिए बहुत अच्छे होंगे। जो मेजर कंसर्न है Five Daybanking का वो भी जल्दी से जल्दी रिजॉल्व होगा। Five Daybanking उम्मीद करते हैं कि जल्दी इंप्लीमेंट हो जाएगी। उसके साथ ही जो भी पेंडेंसीज हैं वो भी जल्दी से जल्दी साइन हो जाएंगी। सब कुछ कंप्लीट इन तीन दिन में हो जाएगा और जल्दी से जल्दी सारा कुछ कंप्लीट होके सभी बैंकर्स को उनका जो भी सैलरी इंक्रीमेंट है, जो भी हाइक है वो उनको मिल जाएगा। सो दोस्तों, thank you so much video देखने के लिए। अगर आपको ये अपडेट अच्छी लगी हो, हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने बैंकर साथियों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much. जय हिंद।